Hello guys, this is your host from Trick-ology. आज की वीडियो में आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर आया हूँ रिगार्डिंग Hotbit. Hotbit के हवाले से एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है और मैं आज आप लोग को प्रूव करने आया हूँ कि जो जो बातें मैंने Hotbit के हवाले से की थी वो सच हो गई हैं। और ये वीडियो आप लोगों ने स्किप नहीं करनी है। अगर आप स्किप करते हैं तो अनफॉर्चुनेटली आप लोग अपना लॉस खुद ही करेंगे। लेकिन मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहता हूँ, हज़ारों यूट्यूबर्स, हज़ारों इन्फ्लुएंसर्स ने ये बात बोली थी कि Hotbit भाग चुकी है और Hotbit का सिनेरियो ख़त्म हो चुका है। लेकिन मैं इस बात पे था और हमेशा रहूँगा कि Hotbit is one of the exchange that would never run. Okay, so guys, सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अपने भाई के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन का बेल बटन लाजमी दबा दें और मेरी वीडियोस पे जाकर जितनी भी Hotbit से रिलेटेड वीडियोस हैं वो सारी इस वीडियो के बाद देख लीजिएगा। अगर मैंने कोई गलत बात की हो तो आप लोग मुझे कमेंट पे बता सकते हैं। So guys, that's all from my side, let's begin. So guys, सबसे पहले तो ये वाली वीडियो देख लें, नाइन फोर्टी फाइव व्यूज़ पे मेरी गई हुई है, सही है। और मैं एक वाहिद यूट्यूबर हूँ जो कि Hotbit की न्यूज़ रेगुलर बेसिस पे प्रमोट करता हुआ आया हूँ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली लोग मेरे ही चीज़ों को देखते हुए मुझे ही काट रहे हैं और मुझसे ही सवालात कर रहे हैं। ये देख लें आप, टॉप Hotbit को रैंकिंग करने वाला यूट्यूबर कौन था, वो Trick-ology सबसे फर्स्ट पे आता है और फिर बाकी के लोग आ रहे हैं, सही है। तो ये प्रूफ है कि मैंने Hotbit को कितना सपोर्ट करा है और Hotbit के हवाले से मैंने कितने लोगों को बातें की हैं और लोगों को समझाया है कि Hotbit रन नहीं हुई है। तो मैं आपको फर्दर इसके हवाले से और गाइडेंस देता हूँ और बताता हूँ कि अब Hotbit का नेक्स्ट मूव क्या है। सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं ये Hotbit का सिनेरियो है जो कि मैं शुरू से आपसे डिस्कस करता हुआ आया था कि जून थर्टी को इन्होंने ये ये अनाउंसमेंट करी, फिर जुलाई सेवन को इन्होंने ये अनाउंसमेंट करी, जून जुलाई नाइनटीन को इन्होंने ये अनाउंसमेंट करी, अगस्त थर्टी वन को इन्होंने ये अनाउंसमेंट करी, सितंबर एटीन को इन्होंने ये अनाउंसमेंट करी। अब कहानी कहाँ पे आके होती है, वो October twenty eight two thousand twenty three, मतलब कल Hotbit ने इस हवाले से एक अनाउंसमेंट करी। आए उस अनाउंसमेंट को हम पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि Hotbit हमसे कहना क्या चाहता है और Hotbit का नेक्स्ट मूव क्या है।
So dear Hotbit users, Hotbit C E X operations are coming to an end and the DEX trial version will be launched on the Arbitrum Goerli network at four A M U T C on October twenty-three. सही है। तो इसके इसका मतलब सिंपल ये है कि Hotbit एक सी ई एक्स एक्सचेंज थी, सही है। और डी ई एक्स क्या है? C E X basically centralize exchange system है और D X S decentralize exchange system है, जो कि Hotbit इम्प्लीमेंट करने जा रहा है, सही है। अब मैं आप लोग पूछेंगे कि भाई सी ई एक्स और डी ई एक्स में क्या फ़र्क है। तो देखिए, Hotbit पहले था सी ई एक्स, मतलब सेंट्रलाइज एक्सचेंज सिस्टम, जो कि एक सेंट्रल सिस्टम से ऑपरेट होता था, सेंट्रल हब से ऑपरेट किया जाता था, सही है। अब मैं आपको क्लियर करने के लिए थोड़ा सा आपके सामने इंफॉर्मेशन रख रहा हूँ एक जनरल नॉलेज की। सी ई एक्स और डी ई एक्स के दरमियान एक डिफरेंस बताने के लिए मैं आया हूँ। देखिए, सी ई एक्स आपको थर्ड पार्टी ऑपरेशन, जिस तरह मैंने बताया एक सेंट्रलाइज ऑपरेटिंग सिस्टम हैंडल कर रहा था, तो वही इन्होंने मेंशन कर दिया कि भाई थर्ड पार्टी ऑर्गेनाइजेशन इसको हैंडल कर रही होती है, सही है। फॉर एग्जांपल, आपने कोई वेबसाइट क्रिएट करी और उस वेबसाइट की होस्टिंग किसी सर्विसेज को दे दी, जैसे नेम चीप, गो डैडी, तो इसको हम सेंट्रलाइज में कंसीडर कर सकते हैं। डेक्स क्या है? बैक्ड बाय ब्लॉकचेन, जो क्रिप्टो का मेन हब है, जो क्रिप्टो जिस पे रिलाय करती है ब्लॉकचेन, वो है इधर थर्ड पार्टी ऑपरेटर। तो Hotbit डेक्स की तरफ मूव कर रहा है, सही है। और ये अभी फ़िलहाल वक्त ट्राई और ये अभी फिल वक्त ट्रायल वर्जन चल रहा है। Second thing is K Y C required थी सी एक्स एक्सचेंजेस पे, इधर डेक्स पे के वाई सी की रिक्वायरमेंट अब आना शुरू हो रही है। यहाँ पे तो मेंशन नहीं है, लेकिन पहले इस पे रिक्वायरमेंट नहीं थी, एनोनिमस बंदा बन के आप इधर ट्रांजैक्शंस कर सकते थे, लेकिन अब रेगुलेशंस की वजह से और बढ़ते हुए क्रिप्टो सिनेरियोज़ की वजह से लोगों का लोड बढ़ रहा है क्रिप्टो पे, तो डेक्स को भी के वाई सी की तरफ लेकर जाया जा रहा है, सही है। अच्छा, ये फियाट करेंसीज़ को सपोर्ट करती है और ये alt coin and stable coins, समझ रहे हैं आप, खाली क्रिप्टो को नहीं बल्कि alt coin and stable coins जैसे बी यू एस डी हो गया, यू एस डी टी हो गया, यू एस डी सी हो गया, इस तरीके के कॉइन्स को भी सपोर्ट करती है, सही है। Order book matches buyers and sellers, ये डेटा इंटरनली सी एक्स वाले मैनेज कर सकते थे, मतलब फेक ट्रेड्स दिखा सकते थे, लेकिन डेक्स में ये वाला सिनेरियो बिल्कुल भी नहीं है। डेक्स में एक्चुअल ट्रेडिंग सिनेरियोज आपको दिखेगा और DEX will be very useful for the upcoming Hotbit two point zero.
सो, ये वाली बात हो गई। <clears throat> सो, ये वाली बात हो गई क्लियर कि सी ई एक्स और डी ई एक्स में क्या फ़र्क है और और Hotbit D E X trial version launch कब हो रहा है, किस नेटवर्क पे हो रहा है, आर्बिट्रम नेटवर्क पे हो रहा है चार बजे अक्टूबर ट्वेंटी थ्री को। सही है। आगे बढ़ते हैं। Website control will also be officially transfer to the new team, however the original team will be continue to be responsible for the following matters. जो Hotbit पुरानी वाली का वेबसाइट का कंट्रोल टीम संभालती थी वो टीम वैसी ही रहेगी, लेकिन कंट्रोल पूरा दे दिया जाएगा नई टीम को। और पुरानी वाली टीम से अगर ज़रूरत पड़ेगी नई टीम को कोई भी सिनेरियो पे डिस्कशन करने का, पूछने का, तो बैकअप के तौर पे पुरानी टीम और अवेलेबल है। और अब पुरानी टीम का काम क्या होगा, किस मैटर्स पे वो अपनी राय सजेशन दे सकती है, वो आगे बढ़ते हैं। The old C E X entrance will be retained on the new D E X homepage until the official version of D E X is launched. During this period, existing user can still withdraw funds and submit tickets for inquiries through this entrance. सबसे पहला सीन क्या है, जो ओल्ड ओल्ड जो सबसे जो old C E X exchange है हमारी Hotbit, उसका विड्रॉ का बटन आपको डेक्स के इनकी नई एक्सचेंज पे नज़र आएगा और आप क्लिक करके अपने सारे एसेट्स विड्रॉ कर सकोगे, चाहे वो शीबा हो गया, चाहे वो बेबी डॉज हो गया, चाहे वो कोई भी शिट कॉइन हुआ, you can simply withdraw it और आप अपने सब टिकट्स भी सबमिट करके अपने मसले सॉल्व आउट भी कर सकोगे। सही है। इसके अलावा liquidate investment assets of Hotbit and airdrop D E X L P to Hotbit holders। तो इसके अलावा वो लोग जो नई टीम है वो पुराने वाले बंदों को एयर ड्रॉप्स और इन्वेस्टमेंट जो उन्होंने Hotbit token पे लगाए हुए थे उसका भी एडवांटेज देते हुए प्रॉफिट देता रहेगा। सो, आखिरी लाइन क्या है, we believe that reborn Hotbit under the leadership of the new team will continue to provide ongoing value to customers in the crypto field, keeping pace with the times. So Hotbit ने बोल दिया है कि हमारा नया जन्म, हमारी नई बर्थ जो है under the leadership of the new team, नए लोगों के under will continue to provide ongoing value to customers. हम जारी रखेंगे कि हमारे नए कस्टमर्स और पुराने कस्टमर्स को फैसिलिटेट करते रहे क्रिप्टो की फील्ड में, और जो भी हमारा टाइम पुराना वाला था उसी टाइम और उसी पेस पे हम लोग अपनी एक्सचेंज, न्यू एक्सचेंज को लेकर चलें और हमारे यूज़र इस वर्क से मुतमईन रहे और उन्हें हर चीज़ क्लियर नज़र आए। So this is the thing, Hotbit new born is going to be up on twenty three October four A M U T C. जो बात मैंने बोल दी थी, अब देखना ये है कि ये Hotbit two point ज़ीरो के नाम से आती है डेक्स या it would be something else.
लेकिन मेरी नज़र में Hotbit two point zero के नाम से ही लॉन्च करना चाहिए, ये ज़्यादा फ़ायदा होगा। बाकी Hotbit की मर्ज़ी, लेकिन Hotbit ने ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दी है। सो प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दें, खुश हो जाए और अपने टोकन्स को विड्रॉ करने के लिए तैयार हो जाए। तेईस अक्टूबर को मिलेंगे नई वीडियो के साथ Hotbit की टू पॉइंट ज़ीरो की लॉन्चिंग की वीडियो, और मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से उस पर आपने विड्रॉ लगाना है और कैसे आपने वर्क करना है नई एक्सचेंज पे। Thank you so much guys, have a nice day.